राधे राधे दोस्तों, आज बनाएंगे बहुत ही यूनिक और टेस्टी सा पकौड़ा। इस पकौड़े की खास बात यही है कि आपको एक ही पकौड़े में चार तरह की फ्लेवर आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पकौड़ा बनाने के लिए हमने panir, प्याज और टमाटर आलू को स्लाइसेस में कट किए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम धनिया, अदरक और हरी मिर्च की एक स्पाइसी सी चटनी तैयार करेंगे। तो यहाँ पे एक इंच अदरक का टुकड़ा, छः से सात हरी मिर्च और धनिया को बारीक पीस लेंगे। यहाँ पे चटनी बना के तैयार कर लिए हैं, देख सकते हैं। अब पाँच से छः चम्मच एक बॉल में चटनी को निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पर आधी चटनी अलग कर ली है। अब इसमें थोड़ी सी भुना हुआ जीरा का पाउडर ले लेंगे और लेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच लेंगे धनिया पाउडर और ये आधी चम्मच लेंगे गरम मसाला पाउडर और यहाँ पर लेंगे एक चम्मच के करीब panir चिली मसाला और चार से पाँच चम्मच बेसन लेंगे। स्वाद के अकॉर्डिंग नमक लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका घोल तैयार करेंगे। घोल के कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, आपको इतना ही रखना है। अब इसे साइड करेंगे और बेसन का घोल तैयार करेंगे। तो एक कप बेसन में थोड़ी सी अजवाइन और लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी नमक और साथ ही में भुना हुआ जीरा का पाउडर ले लेंगे और इसका भी एक घोल तैयार कर लेंगे। घोल की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, पकौड़िया जैसे बनाते हैं उतना ही पतला रखना है। इसे ढक के साइड करेंगे। अब यहाँ पर अपनी पकौड़ियाँ तैयार करेंगे। तो पकौड़ियों में सबसे पहले देखिए एक चम्मच ये चटनी डालेंगे प्याज के ऊपर, उसके बाद से टमाटर की स्लाइसेस रखेंगे, उसके बाद से वहाँ पर भी प्याज एक चट चटनी डालेंगे, फिर आलू का स्लाइसेस रखेंगे, उसके ऊपर भी चटनी डालेंगे और panir रख लेंगे। इस तरह से लेंगे एक लकड़ी का स्टिक और इस तरह से इसे सिक्योर कर देंगे। आप देख सकते हैं ऐसे ही सभी अपने पकौड़ियों को बना के तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं सारे अपने पकौड़ियाँ बना के तैयार कर लिए हैं। चलिए अब करते हैं इसकी फ्राई। तो देखिए इसे फ्राई करने के लिए इस तरह से स्टिक पकड़ के बेसन के अंदर डिप कर लेंगे। किसी स्पून के सहायता से इस तरह से बेसन के ऊपर इस तरह से कोट कर लेंगे, यानी अपने जो सीख लगाए हैं उसके ऊपर कोट कर लेंगे। मीडियम हॉट ये हमने तेल को गर्म किए हैं, इसके अंदर इस तरह से पकौड़ियाँ डाल देंगे। जितना एडजस्ट हो उतना कढ़ाई के अंदर डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे। देखिए इसके ऊपर इस तरह से थोड़ा थोड़ा तेल डालेंगे ताकि ऊपर का भी लेयर जो है बाकी तेल के अंदर नहीं गया है वो भी थोड़ा सा सीख जाए। देखिए चार से पाँच मिनट हुआ है। तो देखिए एक तरफ तीन से चार मिनट हुआ है, बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो गया है, लेकिन इसे थोड़ा सा पलट देंगे ताकि इस तरफ भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। अब इसे पलट के और दो तीन मिनट और पका लेते हैं मीडियम फ्लेम पे।
तो चलिए पलट के पका लेते हैं। तो वो देखिए दोस्तों, इसे फ्राई करते हुए करीब सात से आठ मिनट हुआ है। बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी गोल्डन फ्राई हुआ है। अब इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह से बाकी पकौड़ियों भी तल लेते हैं। तो देखिए बाकी के सारे पकौड़ियाँ तल के तैयार कर लिए हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है, यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसका एक स्टिक निकाल के इसे कट करके दिखा रहे हैं कि कितना सॉफ्ट और कितनी क्रिस्पी हमारी पकौड़ी बनके तैयार हुई है। तो देखिए कट करने से पता चल रहा है कि हमारा जितना आलू प्याज है बहुत ही अच्छे से पका है और बहुत ज़्यादा ये यमी बनी है। तो चलिए दोस्तों इसे इंजॉय कीजिए धनिया के चटनी या टमाटर केचप के साथ, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। अगर आपके घर कोई मेहमान आए तो इस तरह से बनाइएगा, उनको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो।